मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने कारगिल विजय दिवस के आउसर पर आज खुपाल में शौरिस मारक पर शहीद जवानों को शद्धा अर्पित की इस दुरान उन्हें मीडिया कर्मियों से चर्चा करते वे कहा कि आज कारगिल विजय दिवस है जिसको लेकर पुरे देश का माता गर्व से उचा उठा हुआ है पाकिस्तान ने घुसपैठियें के रूप में पाकिस्तान सैनिक भेजे थे हमारे सैनिक उची पहाडियों पर चड़ते हुए लड़ाई लट रहे थे लेकिन इस कठिन लड़ाई में जिस वीरता का परिचे दिया वो अद्भूत है इस कठिन लड़ाई में जिस विर्ता का परिचे हमारी सेना ने दिया था वो दुनिया के इतिहास में अध्भूत और अभूतपूर्व है पाकिस्तानी सैनिक मार गिराए गए गुस पैठी एक हदेर दिये गए और आज के दिन ही हमने कारगिल विज़े प्राप्त की थी पूरे देश का माथा गर्व से उन्नत है पाकिस्तान ने चोरी छिपे गुस पैठी और अलग बेस में पाकिस्तानी सैनिक भेजे थे जिसमें दोनों सैना बराबरी पनी थी भारत की सैना के हमारे बीर जवान उंची पहाड़ियों पे चलाई चड़ते हुए दुसमन से युद्ध कर रहे थे जो उपर चोटी पे बैठे थे उनकी इस्थिती अलग थी वहाँ से बाहर करना असान होता था लेकिन इस कठिन लगाई में जिस वीरता का परिचे है भारती सैना ने दिया हमारी आर्मी हमारे एर फोर्स वो दुनिया के इतिहास में अदभुत है अभुत पूर्व है पाकिस्तानी सैनिक मार गिराए गए गुस पैठी एक खदेर दिये गए और आज के दिन ही कारगिल विजय हमने पूरी तरह से प्राप्ट की थी आज अटल जी कोबी में प्रणाम करता हूं भारत के प्रधान मंत्री के रूप में वो इस पूरे अभियान को देख रहे थे और हमारे बीर जवान हमारे अधिकारी हमारे सैनिक वायु सैना के हो आर्मी के हो उन्होंने जिस अदम में साहस और बीरता का पर्चे दिया उसके लिए मैं उनके चर्णायों में प्रणाम करता हूं पाकिस्तानी सैना को हमने ख़देडा पाकिस्तानी सैनिक भी मारे गए लेकिन हमारे भी 527 जवान साहीद हुए थे मैं उनके चरणों में भी स्रिद्धा साहित नमन करता हूँ